रविवार 3 जनवरी 2021 Madhya Pradesh में उपचुनाव के करीब तिरपन दिन बाद शिवराज सरकार का तीसरा कैबिनेट विस्तार हुआ। राज्यपाल Anandi Ben Patel ने Govind Singh Rajput और Tulsiram Silavat को मंत्री की शपथ दिलाई। India Today से जुड़े Ravish Pal Singh की रिपोर्ट के मुताबिक दोनों नेता Jyotiraditya Scindia समर्थक माने जाते हैं। Govind Singh Rajput और Tulsiram Silavat के शपथ ग्रहण के बाद माना जा रहा है कि दोनों को पहले वाली जिम्मेदारी सौंपी जा सकती है। Govind Singh Rajput को राजस्व और परिवहन, जबकि तुलसी सिलावट को जल संसाधन विभाग का जिम्मा मिल सकता है। मार्च 2020 में BJP की सरकार बनने के बाद सबसे पहले पांच मंत्रियों ने शपथ ली थी, फिर 2 जुलाई को 28 मंत्रियों ने शपथ ली। इस तरह से राज्य में कुल 33 मंत्री हो गए थे। MP Cabinet में मुख्यमंत्री समेत मंत्रियों की संख्या अधिकतम 34 हो सकती है। मौजूदा समय में Shivraj Cabinet में छह मंत्री पद खाली थे, लेकिन दो मंत्रियों को शपथ दिलाई गई। सिंधिया के साथ Congress छोड़कर BJP में आए नेताओं को शिवराज सरकार की कैबिनेट में मंत्री बनाया गया था, जिनमें से दो मंत्री Tulsiram Silavat और Govind Singh Rajput ने छह महीने का कार्यकाल पूरा होने के चलते उपचुनाव से पहले इस्तीफा दे दिया था। इसके अलावा उपचुनाव में तीन मंत्रियों की हार हुई थी। महिला और बाल विकास मंत्री रही इमरती देवी, कृषि राज्य मंत्री रहे गिरिराज डंडोतिया और एंदल सिंह कसाना को इस्तीफा देना पड़ा था। आइए जान लेते हैं कौन है Tulsiram Silavat. सांवेर से BJP के विधायक सिलावट ने छात्र जीवन से राजनीतिक पारी शुरू की Congress से। उन्नीस सौ अस्सी इक्यासी में इंदौर के देवी अहिल्याबाई विश्वविद्यालय के छात्र संघ अध्यक्ष रहे। उन्नीस सौ बयासी में इंदौर में पार्षद बने। उन्नीस सौ पिचासी में पहली बार विधानसभा का चुनाव जीता। उन्हें संसदीय सचिव की अहम जिम्मेदारी दी गई। उन्नीस सौ पचानवे में नेहरू युवा केंद्र के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बने। इसके बाद उन्नीस सौ अट्ठानवे से 2003 तक ऊर्जा विकास निगम के अध्यक्ष की जिम्मेदारी मिली। इस दौरान उन्हें प्रदेश Congress कमेटी का उपाध्यक्ष बनाया गया। 2007 में उपचुनाव में Congress ने उन्हें फिर से टिकट दिया और वो जीते। इसके बाद 2008 के आम चुनाव में जीत हासिल की। सिलावट 2018 में चौथी बार विधायक बने और कमलनाथ सरकार में उन्हें कैबिनेट मंत्री बनाया गया। उन्हें स्वास्थ्य विभाग की अहम जिम्मेदारी दी गई। 10 मार्च 2020 को विधानसभा की सदस्यता से इस्तीफा देकर BJP में शामिल हो गए। शिवराज सरकार में उन्हें जल संसाधन और मछुआ कल्याण विभाग की जिम्मेदारी सौंपी गई। इसके बाद हुए उपचुनाव में जीत हासिल कर वे पांचवी बार विधायक बने और एक बार फिर से उन्हें मंत्री पद की शपथ दिलाई गई। कौन है Govind Singh Rajput? सुर्खी से BJP विधायक हैं। उन्होंने सियासी सफर Congress से शुरू किया था। 2002 से 2020 तक प्रदेश Congress के महासचिव और उपाध्यक्ष के पद पर रहे।
उन्होंने 2003 में पहली बार विधानसभा चुनाव जीता। उन्हें Congress विधायक दल के सचेतक की ज़िम्मेदारी सौंपी गई थी। 2008 में दूसरी बार विधायक बने, लेकिन 2013 में उन्हें हार का सामना करना पड़ा था। 2018 में BJP उम्मीदवार सुधीर यादव को हराकर राजपूत एक बार फिर विधायक बन गए। उन्हें कमलनाथ सरकार में परिवहन और राजस्व विभाग की ज़िम्मेदारी मिली। Govind Singh Rajput 10 मार्च 2020 को विधानसभा की सदस्यता से इस्तीफा देकर BJP में शामिल हो गए थे। शिवराज सरकार में उन्हें खाद्य और सहकारिता मंत्री बनाया गया। राजपूत उन पाँच मंत्रियों में शामिल रहे जिन्हें मुख्यमंत्री बनने के बाद शिवराज सिंह चौहान ने कैबिनेट का सदस्य बनाया था। मंत्रिमंडल के विस्तार में राजपूत को फिर से परिवहन और राजस्व विभाग दिया गया। छह माह की अवधि समाप्त होने के कारण उन्हें मंत्री पद से 20 अक्टूबर को इस्तीफा देना पड़ा था। राजपूत ने उपचुनाव में Congress की पारुल साहू को हराया और चौथी बार विधायक बने। आपके लिए खबर लिखी हमारे साथी डेविड ने। मेरा नाम है दिव्यांशी। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।